मैं दोस्त अगर तुम्हां breakup हो जाने के बाद भी तुम यह तरीका खोज रहो कि किस से अखर क्या करें एक्स पार्टन हमें खुद call message करें हमारा ex-partner हमें शक्तू को सा भी तरफ से यह बात पर करें क्योंकि हमारा बच्पना था दुनिया भर की ऐसी वैसी उसने बाते कर रखिए जिससे सुनके तुम्हारा पारा उस समय चड़ा गया था एक दिन मोड खराब हो गया था तो सब जोड़ खटा के तुम्हें अपने मन का एक्स्पेनेशन नहीं मिला था और बहुत ज़ादा बहस करते करते बात वहां तक पहुँच गई कि उसने तुम्हें हर जगा से ब्लॉक कर दिया कहीं से भी अप कॉंटेक्ट करने के लिए कुछ भी बचा नहीं है तो माल ऑननोन आइडी से उसको मेसेज करते हो तो लें दो ब्लॉक कर देता है अननोन नमर से उसको कॉल करते हो अवास सुनता ही है फोन कार्ट के रख देता है और स्थिती यह हो गई है आज के टाइम में कि कोई भी कांटेक्ट उस इंसान से नहीं हो पा रहा है अब बहुत सारे अंसुल जे सवाल है तुम्हारे पास बहुत साइज चीजे हैं जो उससे डिसकस करनी है उससे बात करनी है और वो सब पर छोड़ो मैं दोस इस इंसान को ही होने बाला है अब मालो ब्रेक अब के बाद बंद हो गई है तो ऐसे केस में कैसे अपने एकस पार्टर को कॉल मेसेश करवाएं पूरे टॉपिक बाद इस वीडियो में डिसकस करेंगे साथ में ये भी समझेगे आखिर तुम्हारा एकस पार्टर को के जाते ही तो चलिए वीडियो को बढ़ते हैं बिना कोई वक्त अगवाएं तो मेरे दोस्ट यहाँ पर मैं तुम्हें दो तरीके बताने वाला हूँ जिससे तुम्हारा एकस पार्टर को कॉल मेसे करने लग जाएगा अगर तुम्हें बात बन भी हो गई है तो लेकिन से पहले मैं दोस्ट में कुछ बताने वाला हूँ जिसको तुम्हें समझना बहुत जरूरी है और यह एक पॉसिबिल्टी है कि इसके अलावा एक पॉसिबिल्टी और हो सकती है सबसे पहले तो जो मैं इस वीडियो में बताने वाला हो सकता है तुमको लगेगा कठिन हो सकता है तुमको लगेगा भाई यह चीज हो नहीं सकती क्योंकि तुम्हाँ दिमाग ने एकदम से मान लिया है कि तुम्हारा एक्सपार्टरा कभी वापस नहीं आएगा वो तुम्हारी सुनेगा निक्यूंकि और साथी साथ में तुमको जो भी चीज चाहिए तुरं टतकाल में तुम्हें चाहिए तुरं प्रेयास के बाद तुम बहुत ज़ादा इंट्रस्टेड नहीं हो इन सब चीज़ों वह चाहते हैं तुम जरा सा भी वेट नहीं कर पा रह मतलब गया भात बात एक दम बात एकदम बनत होगई है मतलब वो इंसान बात ही नहीं करना चाहता है तो ऐसे केस में अगर मैं कुछ यहां पर बताता हो तुम्हें लगएगा सर उसे दिख नहीं रहा है उसे तो पता ही नहीं चल रहा है तो इस आई चीजे ठीक होंगी कैसे इसे पहले हम बात करते हैं कि अगर तुम्हें कोई अक्टिविटी दिख भी रही है तो उसे भी कोई फर्क नहीं पड़ने वाला मान लो कि तुम कुछ उसके लिए एफर्ट लगा रहे हो और तुम उसको दिखाना चाहरे हो कि भी हम यह एफर्ट लगा रहे है मान लो जिससे कि नहां से बताया कि भाई तुम अपने आपको बेटर कर लो तुम मन में अगला सवाल आएगा कि भी हम बेटर्मेंट दिखाएंगे से सर तो पहले एक चीज़े बेटर्मेंट दिखाना ज़रूरी नहीं है वैसे तुम्हें ब्रेकप हो गया है ब्रेकप हो एक साल हो गया है कुछ भी फरक नहीं पड़ रहा है जहां तुम पहले थे वहीं तुम अभी भी हो तुम ब्रेकप की टाइम जैसे थे आज भी वैसे उसमें कोई परिवर्टर नहीं सिर्फ समय बीता जा रहा है तुम जितना वेट कर रहे हैं उतना पीछे भाग रहे हैं उतना ही समय और जाद आगे बढ़ जा रहा है तुमको लग रहा था एक मेहने में सही हो जाएगा एक मेहने के जिगा आज एक साल हो गया है लेकिन कुछ भी परिवर्टते नहीं है तुम आज कल भी परिशान थे उसके वज़े से तुम आज भी परिशान उसके वज़े से वो कल भी मज़े में था मज़े में क्या है मज़े में सिर्फ तुम्हाई साइट से तुम्हाई साइट से कहने का मतलब उसके जीवन में और भी दिक्कत है लेकिन वो relationship के मामले में खुश है क्योंकि तो उस इंसान ने तुमसे break up कर लिया है वो सिर्फ इस वज़े से चीज़े बहुत ज़दा complicated हो रही थी वो इंसान frustrated हो रहा था और उसकी value तुम्हें बहुत ज़दा बना दी थी तुम उसकी क्योंकि break up के बाद तुम ज़रा से भी change नहीं हुए मैं कहता हूं पान साल बीथ गया कुछ नहीं हुआ तब तुम्हें लगेगा कि भाई पान साल बीथ गया अभी तक मेरा पूरा वक्त बरबाद हो गया अगर मुझे यही पान साल दुबारा मिल जाए तो मैं दूसरी तरीक कुछ नहीं करो के तो तुम्हारा हार नाते हैं मतलब कुछ नहीं करो के तो एक साल को चुड़ो तुम एक साल अगर तुम अपने उपर देते हो एक साल के इंदर एकस की possibility बन जाएगी call या message करने की अब मैं तुमको बताता हूँ कैसे होगी मेरे कहने का मतलब था इस possibility में कि मैं दोस्त अगर तुम्हें समय बरबाद भी करना है तो कुछ करके बरबाद करो ना करके नहीं भाई अभी क्या कर रहो तुम अभी समय कैसे बरबाद कर रहो त रहे करने हैं तो सबसे पहली है तो में मत थे रहता है call message करने का उसका एक call message अजार तो TUM मुझ जाओ तुम ना उठाओ तुम हो सकता है ना call message करो, लेकिन तुम ये काम बहुत जार टाइम तक नहीं कर सकता है, क्योंकि वहां से उस इसना message करना उसने शुरू किया, कि प्लीज मेरा phone उठाओ, प्लीज मेरा message करो, तो एक point पाय कर तुम पिघल जाओ, क्योंकि तुम खुद चाते हो, क्योंकि अभी तुम है, उस इनसान से काम है, इनसान insist करके, परयास करके तुम से call message के reply निकल बा लेगा, तुम दो, तीन, चार, पांट, छे बार से जादा उस इसनान को ignore नहीं कर पाऊगे, ऐसे case में practice करनी है, उसके साथ भावनाओं में ना बहने की, मेरे तो अकर तुम reply करोगे, तो reply क जाएगा, वो फिर इनसान चला जाएगा, वो वही वाले हरकते करेगा, और इसके बाद जब तुम चाहोगे call message करना, तब वो इनसान reply नहीं करेगा, तब वो इनसान अपने मन की करेगा, और तुम्हें मूड खराब हो जागा, तुम्हें अपने उपर गुस्ता आएगा, क कुछ दलील दे के उसको ठंडा गड़ दोगे, उसका मू बंद करा दोगे, तो ऐसा कुछ भी नहीं है मिर्दू, उसके पास हर चीज का जवाब है, जैसे ब्रेक अप के बाद था, हर चीज का जवाब है उस इनसान के पास, वो दिखा देगा, ये साबित कर देगा, कैसे ब पहली चीज समझो, कि तुम्हें अपने ओपर काम करना है, तुम्हें रिलेशनशिप के पीछे नहीं भागना है, अभी तुम्हारा ब्रेक अप हुआ है, रिलेशनशिप के पीछे भाग रहो हो, तुम किसी तरीके से भी चार रहोगे ये तुम्हा एक्स वापस आजाए, तो हैं दिमाग में भी आ रहा हुआ कहीं तुम दूसरा लेशन्शिप में चले जो लेकिन में दोस्त चेकी रिमाओ दोनों चीज़ से कुछ नहीं होने वाला है तुम सिर्फ उसको मारने के लिए दोड़ाओगे और कुछ नहीं करोगे और इतना फ्रस्टेशन तुम अंदर भढ़ जाएगा तुम इस इससान के पीछे भाग रहे थे उसके लिए तुम वीडियो देख रहाऊ थि क्योंगी वह आगर तुम अगर तुमाये पास रहेगा तो तुम से दूर जाने का अमन करेगा क्योंगी प्रेकप के समय तनी ज्यादा चीज़ाग हो गई थी और दूसरी चीज सबसे बड़ी प्राबलम है तुम्हाई सेल्फ रिस्पेक्ट एकदम खतम हो चुकी है जिस वज़े से उससान ने ब्रेकप किया और अभी तुम अभी तुम और थायाओ तो भिख ओन अधर आये तो मुस्से दूर भगाओगे और अगर तुमने अपने उपर काम किया अपने आपको बेटर किया खुद को प्राइविट्री में ऊपर लाए तब उस इंसान का call जरूर राएगा, आप काओ के सर हम हर जगा से block हैं, कैसे आएगा, वो रास्ता बन जाता है मेरे दोस्त, तुम्हें अभी वो इंसान call करेगा ही किया, call अगर तुम्हें करेगा, तुम फिर भी पुरानी बात एक करोगे, तुम्हें नहीं करेंगे, लेकिन रेडी नहीं, call भी आगा, उसका कोई मतलब नहीं है, वो इंसान चाहेगा भी तुम्हें से relationship में आना तो नहीं आपाएगा, क्योंकि अभी पहले वाले इंसान वही नहीं गए हो, जो relationship की शुरुवात में थे, तो मेरे दोस्त, वही इंसान relationship की शुरुवात वाला बनना है, सिर्फ अपने आपको better करना है, self respect को gain करना है, emotional stability अपने ले आनी है, मेरे दोस्त, करके confidence बढ़ाना है, तो मित, सबसे पहले जो कोई re-attract होगा, वो होगा तुम्हाँ ex-partner, तो मित करते दोस्तों आपको वीडियो समिन में आओगा, तो आज की वीडियो में पसित रहे हैं, परोज आपरे जाद की वीडियो समिले की वीडियो समिले की वीडियो समय के यज़ाना है, के बदे वीडियो सम्हाँती अरामा थभाबार से बम आपको अजय के पसीति।।.